अज असी अपने इस वीडियो विच प्रे म प्रिकाश जी दी कहाणी गोई नुग डिस्क़करण जारे हैं गोई कहाणी प्रेम प्रिकाश दियां ऊन्ना कहाणियां विच्चो हैं जेडिया समास दे मानवी सरोकारा नाल अंतर सबंदित हो के अपना कथा प्रबंद सिर्जदिया हन। एहे कहाणी एक पासे शेरी मदवर्ग दे दिखावय वाली जिन्दगी अते दुजे पासे पेंडू जीवन दी सिद्धी साधी जिन्दगी दे अंतर विरोधां वीचों पैदा होए तनानों दर्शनों दी है। प्रेम प्रकाश्टी जिन्दगी जन्दगी 1932 विविच्छोया उन्नाने एम्मे उर्दू विचकिती अते उन्ना दा कित्ता अधियापन अते खेती सी। उन्नाने बहुत सारे कहाणी संग्राय लिखे जिमें कचक्डे, नमाजी, श्वैतांबरने केहा सी, प्रेम कहाणियां, मुक्ती, कुझ अनकेहावी, पदमांदा पैर। इन्ना तो इलावा जैसी उन्ना दे मांसनमांदी गाल करिये, ता उन्ना नूपा आर्ती साहित अकादमी पुरसकार प्रापत होया, ए उन्ना दे कहाणी संग्राय कुझ अनकेहावी लई, 1992 में विच मिलियां। दूसरा उन्ना नूपा शावी पाग पंजाब वल्लों शुरोमनी पंजाबी साहित कार पुरसकार 2002 विच प्रापत होया, रियार्तियों होन असी कर लेने हा, इन्ना दी कहाणी गोई, जो के इस तरा है, अजीव इतफाक है, आज मेरी बेबेदी बरसी है, ते आज ही मेरे जनम दिन है, जनम दिन मनाया जा रहा है, हर साल मनाया जानता है, एहे मेरी नहीं, मेरी पतनी बलविंदर उर्फ मिसिस कैप्टन पुलर दी मर्जी है, ते मेरे बापू दीवी, बेबे दी बरसी वाली बापू दी उदासी इस खुशीच लुकी रहन्दी है, के ओ दी कुल दी जड़ हरी है नहीं ता हर दुवार दे पांडेयां दी वहीज सड़ा खता बंद हो जान्दा है फाजियां दी इस डिफेंस के लोनीच आंदा जान्दा ते अपने रैजमेंट च मैं मेजर बनन वाला सीनियर कैप्टन हुन्दा हां पर कर आके मैं आम फाजी भी नहीं रहन के मैं इस दिन वास्ते कार पांचे आहां हुन ठके अंग पसार के पिछले कमरेच पे आहां जंगी दी मम्मी दे होकम नाल नौकरानी बिमला सफाईया कर दी फिरती है बाहर शाम्याने लगदे पईने कोठी ते सजावट हुन्दी पईये जंगी दी मम्मी ते ओदे मेरी सुन रहे ने जां गप्पा मारते हस्ते पईने कर्च एनना रोडा मेरे दिल दिमागते बोज बनिया पिया है सूरज दी निकी किरन मेरे मनजे ते आ पई है चादर ला के बैठा हां ते मेरी नजर खिड़की विची होके गैरेश दे बुहे ते टिक गई है जिते ठीदे साठे चार कम्रियांचों इक भी मेरी बापू ले नहीं जीने अपनी सारी जुआनी फौज चे सपाही बन के ते टालदी उमर खेती च लाई है एक गल नहीं के कोई उनों इनना कम्रियांच वड़न तो रोकदा है जा रोक सकदा है बस जीमें बज़र्ग केंदे ने हुन्दे ने समेदा ही फिर समझो के ना इहे कम्रे उनों चल देने ते ना ही ओ आप इनाच रहना चांदा है जद मेरी बेबे मरी सी ता मैं बापू दी गिर्दी सेहत ते कमजोर नजर दा ख्याल करके उनों एथे ले आया सी ओदो असी नाल दी कोठीच किराईते रेंदे स जिस कोठीच होन असी रेंदे हां ए ओदो खाली प्लाट सी बापू दे आउन तो कोज दिन बाद ही कर्च अजीब किसम दा तनाव जीहा पैदा होन लग प्यासी बापू बारों आके वरांडे जां कोरीडोर विच लंगदा ता बलविंदर बिमला नों कैके शीशे वर गे चमकदे फर्ष दे पूच्चा मरवादन दी बापू जुत्ती लाके नंगे पैरी लंगदा तावी फर्ष दे पैरां दे दाग मिटवादन दी मैं देखदा खिजदा रेंदा एक दिन खिज़के मैं ओधी ते ओधी सफाई पसंदी दी माँ पैन एक कर दिती तक किन्ने द दिन कर्च प्लेश प्यारिया बापू भी दुखी रिया बलविंदर दे दोमे प्रा आई मा आई मेजर आर एस अरोडा आप आई सानो दोहा नो समझोंदे रहे रोब भी पॉंदे रहे तद मैंनो अपने गलती दा एसास होया पई मैं इन्ने माडे जट दे पुत ने एड़े अमीर मेजर रोडां दी ती दा हाथ क्यों कबूल कीता ओधों ता मैं अपने अफसर दे कर जाके बलविंदर नाल दो गल्ला करके ही कमला हो गया सी अपनी गलती दा एसास मैंनो ओधों भी होया सी जट पर विंदर दे मापयां रिष्टेदारां दे गैने कपड़ें दी ठा मेजर दी लोग हो गई सी जिननानो व्यादियां रितां दाता की लागियांनो देन दा भी पता नहीं सी व्याज जित्थे देना मेरे बापूनो बनदा सी उत्थे मेजर सायव बटूआ खोल के खलो जान्दी जिवे ओ काला होवे साधी जां अपने कुडमा दी इज्जत र दी दा एसास होया सी मिसेज अरोडा तक कई दिन रोंदी रही सी पर उन्ना ए सोच के सबर कर ले आ सी पई मुंडा सोना होन हार है साउ है तरक्की कर जावेगा कुडी नू सुखी रखेगा थरले लग के रवेगा आखर ओहो गल होई उन्ना मेरा सारा कार समान नाल पार दे होन वी इसका अर्च मेरा मैं ही हाँ एक पुराना ट्रंक है एक बिस्तरा जा संदूक चपई बेबेदे गोदडे बाकी सब कुछ बलविंदर दा है जंगी दे पहले जनम दिन ते ता उन्ना एहे पलाट खरीद के बलविंदर दे ना कर दिता सी फिर एहे कोठी बनी फिर ए जान दी है जहां जे कोई चीज खरीदी वी जान दी है ता ओ बलोविंदर दी पसांद हुंदी है मेरी सिर्फ हां हुं दी जे मैं इस तरह निकी निकी गलते चगड़ा करया हुं दा ता एहे कार होण तक काधदा उज़ड चुक या हुं दा हैं जी मेटल दे गुल दस्ते मंगवाल ये एक डजन वीर जी दी प्रपोजल है ओ रेट तैकाराई ने बलविंदर काली काली पुछ दी है मंगवाल हो मैं चूटा जया मुस्करा दिन दा हा जद सौधा हो चुका है ता मेरी ताहमी दी ही कसर रह जान दी है बापू जोर दी खंगया है थुक के चुप हो ग जेडा कार बनाया सी ओ बलविंदर ने अपनी कोठी बनाण दे लोब्च तो आ दिता सी ओ बापू दा दुज्या उजाडा सी जद बापू नू पता लगगा पई एहे पलाठ ओदी नो दे ना है ताहो मेरे खेडे ही पैगया पई ओदे च बने डंग टपाउ कमरे दे नाल छन पा के ओनो ओदे च रेंड दिता जावे इस तरह वक्रे रेंड दे की गल होई मैं ते बलविंदर सोच के बड़े ओखे होई पर मैं छेती ही मन गया मैं बापू नू उस दुख तो बचा नहीं सकदा सी जड़ा बलविंदर दे सलोक तो ओनो मिलदा सी कई वार मैं नू लगदा पई पतने बिना आदमी दी ओही हालत हुन दिये जेडा मा बिना पुत दी हुन दिये इस तरह साड़े दुख दी इक सांज भी बन दी सी एक दिन इसे वेग्ज ओ जो कुझ आखी गया मैं मनने गया बापू ने कुझ दिनाच ही पिंड दा अद्दा कोठा उदेड के गड़ा पार लेांदा ते दिनाच ही नवा जया कोठा ते अग्ये छान उसार ले पिंड वाला नलका पुट के गड़ ले बेडे च तूत ते देख दे द्रख्त लाले पिंडो एक चोटी ले आके बन ले इहे कम कर दे करांदे नू बापो नू देख के मैंनू विसुख मिलता सी मैंनू एह इतिहासिक गर्ला चेतेयां दियां सान जद पुलरांदा एक टबर कितों उजड के रियासत नाबे दे एक जागीरदार दे बीड़ च मामला तारन बदले जमीन मलके बैगया सी ओदे जीयाने टाक किकरां ते फलाइयां वड के तरती कड़ी सी ते कुलि पाके पिंड बन ले आसी पुलर माजरां बापु बड़ा खुश्रेन लग पयासी ओ सारा दिन अपना कर सुवार्दा रेंदा चोटी खोल दा चार दा बन दा रेंदा अपने ते अपने डंगरां दे बेहन खडन वास्ते तो पच्छांते पुरे पच्छोंदा हिसाब कर अपने कर्च जिते मर्जी जिवे मर्जी बैठे पावे नंगे पैरी फिरे पावे जुती पाके ते पावे नंगे पिंडे ओ मंजे ते बैकी रोटी खांदा पावे ते रख गंडा पान दा ते पाणी दा गलास मंजे दे दौन च फसाके खड़ा कर लेंदा उस कर्च ओ कि किसे वी मेले कपणेयां वाले राजस्थानी जट मंगदे पर आई जा बाजिगर सहंसी नू बुला के बठा लेंदा सी। अरी गालनू छट के ओधा कुझ वी पसांद ने सी। एक दिन ता उन्ना आखी दिता सी पई चुमन नाल सियानेयां दिया बिमारियां बच्यानू लग जांदियाने। उस दिन में बड़ा ओखा होया सी। दिल कीता सी पई उस कार नू छट के किते पाज जावां। इस ओरत नू छट के उन्ना जटां दि कुड़ी वसालवां जीदे नाल बापों ने मेतों पुछे बिना ही मंगना करना मान के रुपईया फड लेा सी। ते फिर किनिया मसीब्दा नाल ना हो सकी सी। जड़ी विदवा होके एक बच्चा लई अपने बाप दे कर बैठी है। ड्राइंग रोम ज़ अचानक शोर होया। बलविंदर दी पती जी ने मेरे बुहे ते खड के चीक दीने किहा। अंकल इंगलेंड आल आउट फार टू हंडर्ड थर्टी सेवन। दैन वट टू मी नॉंसेंस। मेनू लगदा है ओ मेरा बापू ने कोई रिटाइड सपाई बोल रहा है। बापू तो ता मेरी बेबे तकडी सी। ओ मेरे सौरे यां दे कर जाके भी मेनू बक्तारा ही केंदी सी। ओनू सी मान पुत्र जमन दा ते पालन दा ओधी आवाज भी गरीबडी जेही नहीं सी। बापू ता किन्नी उमर सर सर करन वाला सिपाही ते फिर जी जी करन वाला किसान ही रहा। जून कटी ही होई, हुन भी होई जान दी है। उस कार्च जिते जिन्दगी दे हर नियामत लब सकती है, गल सुने भी जान दी है, पुग भी सकती है। की गल बापू, मैं ओधे मंजे कोल पई कुरसी ते बै जान दा हां। ए रोडा का दा है, ओ पर्रा मोँते नक ते फेर दा पुछ दा है। मैं चुन्दै किरकेट दा, पहला इंगलेंड दा खिलाडी कैच आउट हो गया सी, ओधे गेंद पुछ हो गई सी, हुन ओहो हारन वाले हो गईने। ओहार जान गे, हरा देव सालेयां बिल्लेयान। बापु दियां तसीयां अखां हास्तियाने। एड़े कद काठ वाले इस बंदे ने बड़े पे ते रोग ने कट अते अपने अमीर पुत दे कार दे वसेवे ते उस कार दी सुख मंगन ने बौता मारया है। कई वारी मास सोचदा हाँ, मैं सोचदा हाँ जे इमानदारी दी गल करां ता मेनू बापु नाल किन्ना प्यार ते हम दर्दी सही। मैं इस कार नू तोड के बलविंदर नू छड नहीं सकदा। ओधी नाल मेरा पविक जुड़ेया है। बहुत ता मेनू जंगी ने मारया ह ओ ता किसी ते गुसा कर नहीं नी दिन दा, छुट अपने आप दी। बापु इस गैरज फिर भी खुश है, जादे एक कोठी बनन दी गल तूरी ता बलविंदर ने मेरे कन खालाई सी। रोटी खान वेले की, सौन वेले की, जिवे ओनू शुदा जिया हो गया सी। आखर म पाला चाचा कई गेडे मार गया सी। इस हुड़क चा। नाले बलविंदर दी एह गल भी ठीक सी पई, पिंड दी जमेन नालों, शहर दी कोठी दी कीमत तेजी नालवात दी है। पर बापु नू मनोना किन्ना उक्खा सी। जदो कैन्दा दो बिग्ये डले ने रखा हुं इक वार ता ओ मेरिया गल्ला सुनदार सुनदा रोही प्यासी। मैं जदो चुप कर गया फिर किन्ना ही चर चुप रहा। बलविंदर मेरे चुप रहन तो डरन रग पई। फिर ता इस तरह लगे जिमें साठे तिन्ना दे अंद्रों गल्ला मुक गईया होन। जा गल्ला गठा बज गईया होन। होन पल पल एही रेंदा सी के देखिये कौन फिसदा है। आंतनो भापू फिस गया। शायद उस तो मेरी उदासी ना चल ले गई। मैं ओदा मा बहरा पुत्त हाना। मैंनो एमें लग गया सी। फिर ओ आप ही जमीन वेज के कोठी बनादियां सलाह देन लग पया। कई दलीलां ते ओधियां बलविंदर नार वी राल दियां। पर मैं फिर भी फैसला ना कर सक्या। एक दिन फैसला होई गया। जमीन दे अरजिस्ट्री करके बापू रुपईये पल्ले पुआ के आ गया। फिर चो टी विक गई। छानते कोठा टा आदि उठे उठे ओठे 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 ओठा केडी होवे जिते बलविंदर दा दखल ना होवे ओसी गयारेज जिते खडी करन वास्ते साथे कोल हालेकार नहीं सी। एथे होन बापू खुश रेंदा है। ओ अपने मंजे कोल स्वादा तसला रखदा है। अपनी मर्जी नाल ते पामे कुर्सी ते सुप्टी रखे ओनो कोई पुच्छन टोकन वाला नहीं। इस तरा रैन दे सुख नो बलविंदर नहीं समझ दी। मेरे ओ दोस्त समझ देने जिन्ना देकार एहो जेहे बापू ने। जद ओवी ओंदेने बापू नो ज़रूर मिल देने। जद बलविंदर उनना लोका नो अनपड समझ दी सी। बापू आज की खार नो चित कर दे। मैं चीज कदा पूछ दा हाँ। आज ओदे पूते दा जनम दिन है। बापू नो शिराब दी मनाही है। नहीं ता ओदी पहली मांग एह हुंदी। कुज टिला होन का रिके वी बाप बापू बहुता खुश नहीं। उन्जवी आज मेरी बेबेदी बरसी भी है। बापू नो बेबेदी याद उद्दन तो बहुती ओंड लगी है। जाद तो ओह हस्पताल तो नमा जनम लेके मुड़िया है। इननी को गोई बना दे मेरा सावी कुश अड़ दै। बापू फर्माईश पौंदा है। एहे निगोणी जेही चीज दी लाल सा बापू नो पता नहीं क्यों है। कादतों हैं। पहलना पहल जाद उसने फर्माईश पाई सी। ता मैं बल्विंदर नो समझाया सी। पई गोई पतले जे कडा नो केंदे ने। पामे गुड़ शकरदा हो हुए पर उसनु जाची नहीं सी। एक वारता इसे गोई पिछे में डाइनिंग टेबल ते डॉंगे ते प्लेटना चोके फर्ष ते मार्दतियां सान। उस मूर्क तों कै हो गया सी। मैंनू की पता तो अड़े जट्टा बुट्टां दा एहु जेह खाने हुंदे ने। एहे गल कै के ओने अपने चेरे ते मुस्कराहट लेओं दी कोशिश भी किती सी। दो दिना बाद लडाई मुक गई ता बलविंदर उस गल्दा चेता मेनू बापु डिश कै के करांदी रही सी। गोई भिमला भी बना सकती है पर बनाओधा अकसर मैं ही हां। इसलए भी प उर्दवारी मत्था टेक के ते वाहिगरू वाहिगरू करया करी जिस तरा ओधी दादा जी चिट्टे दुद्वर की कपड़े पा की बैठ दीने। डाइनिंग टेबल ते बैके खांदीने ते शामनु काराई पुत्रा पुत्रेया नार राजनितियां गल्ला कर दीने। ओ कुदरती करूपी ना लड़ना पैंदा है। ए चोरा बापुदा ही नहीं, कुझ मेरा वी है। जद जमीन वेची सी ता मैंनू लग्या सी पई, आसी वी ओ लोक हो गई हां, जिन्ना दा पिछा कोई नहीं हुंता, जिन्ना नू अखवारां वाले तन काहां ते जोन वाले आ मैं सोफे ते ही टप गया सी, सौन दी हवा जोर दी वक दी है, रुख बूटे पैलियां, दोहरियां, चोरियां हुंदियां जांदियांने, खेताच गोड़ी कर दी लोक उठ उठ असमान वाल तक दीने, जद पुरे वल भिजली लिश्क दी है, ते पहाडावलों काली पू उगदे ढंगर कन चुक चुक चारे पासे वेख देने, ते पुसियां मार पूच्छां चुक चुक के, पिठनो ला के हिन्ना वांगू पाज पैन देने, एक किसान अपने कोठे दे छपर ही टां खड़ा, मीदा पानी वेख वेख हासदा है, ते अपने कारवाली नों हाक म मार के क्यारे पर मीदी खुश खबरी दिन्दा है, मैं सोफे ते क्यों कुद प्यासी, बलविंदर ने जान दी, पर ओने जाँ हालात ने मैनू इन्ने जुगा ही कर दिता सी, बापू अपनी पिठ पलोसता है, मेरे पुच्छन ते दसता है, पाई उस दे कब्बे मौर्च दर्द हुन्दा है, मैं ओदे सामने वाले कांद दी बिंडल तों बाम दी शीशी चुक के मालिश करदा है, सारी पिठ दा मास लमकमा ते खुरदरा है, इस पिठ दे किन्नी उमर तक पिठू रिया ते फिर बोरिया, पराजी जरा बाहर आयो, मेरा छोटा साला बलोंदा है, ओदे नालों होटल दा नौक कर खड़ा है, मैं अपनी मदद ली बलोंदर नो आवाज दिन्दा हां, ओँ मेरे नालों की ते छेती गिंती मिंती कर लेंदी है, किन्ने किसम दी मीट, मच्छी, पलाव, जर्दा अते डिशां, बापू गोई मंगदा है, बस ठीक है, मैं उनन दी असारियां गल्नाते हां कर देंदा हां, ते खेडा छुडा के रिसोई चा जानदा हां, बापू गोई मंगदा है, उसलिए एहे मंग उसे तरह ली है, जिमें असे शेहरा के जलेबियां जा बत्ता मंगदे हुंदे सी, जिमें कोई चीज मन चही रही पई होई, फर्क सि जिदनल मंगदे सी, ते बापू फरमाईश पौंदा है, ड्राइंग रूम चे फिर शोर मच्या है, रेडियो दी आवाज दे नाल हासे दा रोडा वी है, शायद किसे पार्ति खिडारी ने छिका मारेया है, जा सैंच्री दा नमा रिकार्ड बनाया है, जा किसे ने जोर दा चुटकला सुनाया है, मैं कीज आटा पो नरिया हां हासा हाले वी जारी है, कदे कदे चुटकला सुनान वाला जा सुनकी हसन वाला बन्दा किन्ना बेरहम हो जान्दा है, ओदी एक मिसाल बलविंदर भी है, जीदे कारण शायद ओदी माड़ी नीत नहीं, बेसमजी है, बलविंदर डर्देजी पाई ओदे रिष्टेदार खबरनो आण गे, तां की अखन गे पाई बुड़ा गयरेच पया है, उसे शाम बापू दे चेरे ते, कदे रत्ता को शान्ती हुन्दी ते कदे अचानक मुर्द नी छाजान्दी, मैंनू लगया हुन हालत चंगी नहीं असी शाम नो ही मिल्टरी हस्टाल चला गई, रात दे चार को वजे बापू ने सान्व कोल नो होन दी सैनत कीती, ते वसियत वर की बेंती कीती, मैंनू पिंड आलियां बढ़ियां चला जायो, पर डॉक्टर गरिवाल ने ओनू रात तो रात ठी कर देता, ओदे सरीर दा पा शायद इस डरों पई बलविंदर दे रिष्टे धर देखन गे, तक की कैन गे, कुछ दिना बाद सब कुछ नार्मल हो गया, ता एक शाम बलविंदर दियां वाल कटियां सहेलियां आईयां, कौफी सिप कर दियां, बलविंदर ने बापू दी मडियां वाली गल चुटकला बना के सुना दती, ओ सब जोर्नाल हसियां, पई मरन वाले नू की पता पई, उनू कित्थे लजाया जावेगा, ते कित्थे नहीं, फिर हर एक औरत ने अपनी सासजां सोरे दा कोई ना कोई चुटकला सनाया, जवाब चसारियां हसियां, गोई तियार हो गई है, ठंडी हो दी देर है, ड्राइंग रूम विच फिर हास से चुटे ने, होन कमेंटरी लंच ब्रेक करके बंध है शायद, होन ता जरूर किसी ना किसी ने बेव कुफी दी हाद तक कोई चुटकला सुनाया होवेगा, शायद बलविंदर ने ही ओही चुटकला दोराया होवे बापू व दिखी गई है, आसी अपने अगले वीडियो विच फिर मिलांगे, ता तक तानवात शुक्रिया